नमस्कार दोस्तों, मैं निशांत एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने एक नया वीडियो लेकर। दोस्तों, अगर आप स्टूडेंट हैं और आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि आपको कौन सा फाउंटेन पेन लेना है, तो दोस्तों ये वीडियो आप अंत तक देखिए और आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन सा फाउंटेन पेन जा कर के ख़रीदना है। ये है मेरे पास थ्री फाउंटेन पेन और ये एक स्टूडेंट के लिए परफेक्ट फाउंटेन पेन है। अब अगर आपको फाउंटेन पेन के बारे में कुछ नहीं पता है तो इन तीनों फाउंटेन पेन में से आप कोई सा भी फाउंटेन पेन ले सकते हैं अपनी चॉइस के हिसाब से, वो आपके लिए एक परफेक्ट फाउंटेन पेन हो सकते हैं। जो पहला फाउंटेन पेन है ये Hero का फाउंटेन पेन देखिए, ये आपने ज़रूर कहीं ना कहीं से देखा होगा। ये फाउंटेन पेन नाइन्टी रुपये का आपको आपके आसपास की दुकानों पर मिल जाता है। ये कई कलर्स में आपको मिल जाएगा, ब्लैक, ग्रीन और मरून कलर में मिल जाता है। ऊपर की तरफ गोल्डन प्लेटिंग आपको मिल जाती है। निब इसका बहुत ही फाइन निब रहता है और एक स्टूडेंट के लिए परफेक्ट निब होता है। किसी तरह की भी कॉपी के ऊपर आप इसको, नोटबुक के ऊपर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये धड़ल्ले से चलेगा, ना कोई ब्लीडिंग होगी ना कोई फीदरिंग होगी और ये काफ़ी चलता है। इसके अंदर जो प्रॉब्लम है, इसके अंदर जो इसका इंक रिजर्वायर सिस्टम होता है वो रबर सैक आता है। हालांकि ये रबर सैक मतलब चलते हैं, अच्छे चलते हैं, लेकिन फिर भी उस क्वालिटी के उतने अच्छे नहीं होते हैं। लेकिन हाँ, अगर आपको जल्दी जल्दी से इंक भरना है तो ये उसके लिए परफेक्ट साबित होते हैं। इसका जो प्लास्टिक होती है वो एवरेज किस्म की प्लास्टिक है, लेकिन एक स्टूडेंट के लिए जिस तरह की प्लास्टिक चाहिए उस तरह का ये फाउंटेन पेन आपको मिल जाता है और उस तरह का ही इसका मटेरियल आपको मिल जाता है। इतने रुपीज़ में, यानी कि नब्बे रुपये में ये मेरे हिसाब से एक परफेक्ट फाउंटेन पेन स्टूडेंट के लिए है। दूसरा फाउंटेन पेन मैं जो लेकर के आया हूँ ये है वेक्टर, पार्कर का वेक्टर। पार्कर का नाम आपने सुना ही होगा और पार्कर के फाउंटेन पेन काफ़ी अच्छे फाउंटेन पेन होते हैं। तो ये उस रेंज में लगभग लगभग 300 से 400 की रेंज में ये फाउंटेन पेन आपको मिलेगा। इसकी बॉडी कई तरह की बॉडी आपको मिल जाती है और कई तरह के कलर्स में आपको मिल जाएगा। एक मेटालिक्स आता है Parker Vector मेटालिक्स और Parker Vector ये स्टैंडर्ड वाला आता है जिसके अंदर प्लास्टिक की बॉडी रहती है, और एक आता है बिल्कुल मेटल में, उसमें पूरी प्रीमियम बॉडी उसकी रहेगी, वो काफ़ी महंगा फाउंटेन पेन वो हो जाता है, 700-800 की रेंज में वो फाउंटेन पेन हो जाता है। लेकिन वहाँ तक आपको नहीं जाना है, आपको ये वाला ही सस्ते वाला ही फाउंटेन पेन खरीदना है। इसके अंदर आप देख सकते हैं बिल्कुल एक सिलेंडर की तरह का बैरल मिल जाता है, पीछे की तरफ ये क्रोम कोटेड प्लास्टिक की एंड मिल जाता है। और इसका निब देखिए, निब और यहाँ पे हालांकि मीडियम है, ये जो फाइन है इस फाइन से थोड़ा सा, जो Hero का फाइन है इससे थोड़ा सा मोटा ये फाउंटेन पेन आपका चलने वाला है। इसका निब ऐसे कहने के लिए तो फाइन ही है, लेकिन इससे मोटा चलेगा, इसको मीडियम की तरफ मैं बोल सकता हूँ। और चलने में काफ़ी स्मूथ ये भी फाउंटेन पेन है। इसकी जो प्रॉब्लम है वो मुझे एक प्रॉब्लम लगती है केवल, एक तो इसका थोड़ा सा साइज पतला है, हर फिंगर, हर आदमी के हाथ में ये उतने अच्छे से फिट नहीं होगा। दूसरा इसका जो ग्रिप है, ग्रिप सेक्शन है, वो थोड़ा स्लिपरी है, ये एक प्रॉब्लम इसमें आती है। लॉन्ग सेशन में जब आपको पसीना आ रहा हो तो उसमें ये दिक्कत कर सकता है। वैसे ये देखने में और चलने में बहुत ही अच्छा FOUNTAIN PEN है। जो तीसरा FOUNTAIN PEN है और मेरी बैट इस FOUNTAIN PEN के ऊपर है, ये बहुत ही अच्छा FOUNTAIN PEN है, चलने में भी है और प्राइस वाइज भी आपको बहुत ही बेहतरीन PEN ये मिलने वाला है। इसमें प्लास्टिक की बॉडी मिलती है और कैप इसमें मेटल की मिलती है, उसके ऊपर एक अच्छी सी कोटिंग होती है, नीचे Camlin लिखा हुआ है और यहाँ पर जो क्लिप है वो भी एक शानदार सी क्लिप इसमें मिल जाती है। पीछे की तरफ देखिए, ये भी एक जो कैप का एंड फिटिंग है ये भी एक सुंदर सी मिल जाती है। अंदर की तरफ भी एक फिटिंग मिलती है। निब इसका देखिए, निब एक इसका बेटर निब है, पाँच साइज का निब है और काफ़ी स्मूथ ये निब चलता है। ये भी फाइन निब आता है इसमें, इसमें लिखा हुआ भी है Camlin टिप्ड फाइन। तो मोस्टली जो Camlin के FOUNTAIN PEN आते हैं उनमें ज़्यादातर फाइन ही निब आपको मिलने वाला है। और इसके अंदर जो मैं दिखाता हूँ आपको, ये मैंने कैसे चलाया हुआ है, ये मैंने आई ड्रॉपर बना के चलाया हुआ है। तो आई ड्रॉपर बना सकते हैं, कैटरिज लगा सकते हैं, इसके साथ एक कन्वर्टर आता है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे चाहे इस FOUNTAIN PEN को आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वैसे ही ये FOUNTAIN PEN चलेगा। तो मेरे हिसाब से बैट मैं इस पे लगाऊंगा कि अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो ये सबसे ज़्यादा अच्छा FOUNTAIN PEN आपके लिए होने वाला है। नंबर दो पर मैं इसको रखूँगा और नंबर तीन पर मैं इसको रखूँगा। लेकिन अगर आपका बजट कम ही है तो आप इसको बेझिझक खरीद सकते हैं, ये आपका साथ हमेशा ही देने वाला है। तो इनके राइटिंग सैंपल ले लेते हैं। ये देखिए मैंने कुछ कुछ लिखा है इसमें, ये देखिए कितना पतला है। जो Hero का FOUNTAIN PEN है काफ़ी पतला चलता है, काफ़ी बारीक चलता है। फिर ये पार्कर FOUNTAIN PEN है और ये Camlin का FOUNTAIN PEN है। तो मैं आपके सामने भी लिख करके दिखाता हूँ, Hero, Camlin. तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि किस तरह की लिखाई इसमें आती है। और पीछे की तरफ आप देखिए यहाँ पर ब्लीडिंग के कोई साइन नहीं है और फीदरिंग का भी कोई साइन नहीं है। जो स्टूडेंट रहते हैं उनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम रहती है कि जिस पेपर पे वो लिखेंगे वो बहुत ही हाई क्वालिटी का पेपर नहीं होता है और उसमें फीदरिंग के या ब्लीडिंग के साइन आपको मिल जाते हैं। लेकिन इन तीनों FOUNTAIN PEN में ये कोई प्रॉब्लम आपको मिलने वाली नहीं है, तो इनको आप बेझिझक खरीद सकते हैं। तो, तो दोस्तों इन तीनों के लिंक जो अलग अलग मैंने इनके वीडियो बनाए हुए हैं वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ जाकर भी, भी इन तीनों के वीडियो आप चेक कर सकते हैं और डिस्क्रिप्टिवली इनका आप एक वीडियो देख सकते हैं कि ये किस तरह के FOUNTAIN PEN. ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को शेयर करना ना भूलिए और मैं आपके लिए इसी तरीके से नए नए वीडियो लेकर के आता रहूँगा। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।